हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं काफ़ी दिनों बाद एक नई वीडियो लेके आई हूँ और ये वीडियो है RAKSHABANDHAN MAKEUP LOOK. और ये बहुत ही प्यारा लुक टर्न आउट हुआ था और मुझे बहुत ही अच्छा लगा था आज का मेकअप लुक। और ये हेयर स्टाइल मैंने कैसे किया उसकी भी एक वीडियो आएगी। आज की वीडियो मैंने दो न्यू प्रोडक्ट यूज़ किए हैं, कई सारी चीज़ों को मैं आज बताऊंगी। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो फेस को मैंने पहले से ही टोनर अप्लाई कर लिया था, उसके बाद मैं अपने फेस पे लगा रही हूँ ये एन वाई बे का प्राइमर। ये फोर इन वन प्राइमर है, इसमें हाइलाइटर भी पड़ा हुआ है, मॉइस्चराइज़र भी है, तो इसे अच्छे से अपने फेस पे अप्लाई कर लूँगी। आफ्टर then मैं लगाऊँगी Lakme nine to five foundation and ये भी मैंने न्यू परचेज़ किया है, ये मेरे पास पहले कभी नहीं था। उसके बाद मैं मेकअप ब्रश से अपने मेकअप को ब्लेंड करूँगी फाउंडेशन को। एंड कई दिन हो गए हैं जिससे मैं अपने मेकअप को मेकअप ब्रश से ब्लेंड कर रही हूँ और मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। एंड सी the difference, अच्छा फाउंडेशन है ये, मुझे पसंद आया ये फाउंडेशन। इसके बाद अच्छे से अपने फाउंडेशन को ब्लेंड करने के बाद आप अपने कंसीलर को अप्लाई करेंगे। तो ये है डार्लिंग इजाबेला का कंसीलर जो मैंने अप्लाई किया है हाइलाइटर जगह पे, जहाँ जहाँ अपने आपको अपने फेस को हाईलाइट करना है। ब्रश की हेल्प से मैं अपने कंसीलर को ब्लेंड कर लूँगी अच्छे से। उसके बाद मैं लगाऊँगी मेबेलिन फिट मी का Fit Me foundation, sorry Fit Me loose powder, और अपने जहाँ मैंने कंसीलर का अप्लाई किया है वहाँ वहाँ मैं इसे अप्लाई कर लूँगी। इसके बाद मैं अपने आईब्रोज़ को फिल करूँगी। RAKSHABANDHAN है तो यार मेकअप करना तो बनता है। मेरा कोई भाई नहीं है लेकिन फिर भी मुझे अपनी सिस्टर के लिए मेकअप करना अच्छा लगता है। इसके बाद मैं लगाऊँगी वेट एंड वाइल्ड का आई शेडो पैलेट से ये ब्राउन शेड अपने क्रीज लाइन पे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। Then मैंने डार्क ब्राउन शेड लिया है अपने आईज़ के इनर कॉर्नर, आउटर कॉर्नर के लिए। इसके बाद मैंने मॉर्फे का eye shadow, colourful eye shadow palette लिया है। इस फिंगर की हेल्प हेल्प से मैं अपने पैरेट ग्रीन शेड को अप्लाई कर लूँगी। एंड उसके बाद मैंने जो लूज़ पाउडर लिया था वो आ, अपने ब्लेंडर की हेल्प से सेट कर लूँगी। इसके बाद मैं ले रही हूँ कॉन्टोर और अपने फेस को अच्छे से कॉन्टोर कर लूँगी। आज मैंने एक न्यू चीज़ करने की कोशिश की थी सीरियसली। ये एक, एक आ, मैंने लिक्विड लिपस्टिक ली थी लैक्मे की एंड अप्लाई किया था, लेकिन सच में मुझे पसंद नहीं आया। आप बहुत जल्दी करना है आपको जो भी करना है। मेरे तो छोटे छोटे स्पॉट पड़ गए थे फेस पे, लेकिन कोई इशू नहीं था क्योंकि मैंने इसे कॉम्पैक्ट पाउडर से सेट कर लिया था। उसके बाद मैंने लिया है ब्लू हेवन का मस्कारा। अपने आईज़ वाटर लाइन पे, लोअर वाटर लाइन पे मैंने पैरेट ग्रीन शेड लिया एंड then उसे अप्लाई किया एंड I फिर मैंने फेक लेसेस वियर कर लिए थे, मस्कारा अप्लाई कर लिया था। अब मैंने हाइलाइटर लिया है वेट एंड वाइल्ड का, शैम्पेन शेड है ये, बहुत ही बहुत सुंदर शेड है।
मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किया इसको, बहुत कम यूज़ किया इस हाइलाइटर को। तो अपने आईब्रो बोन एंड आइज़ के इनर कॉर्नर पे जहाँ जहाँ अपने फेस को हाईलाइट करना है वहाँ कर लिया। उसके बाद मैं ब्लू हेवन का सेटिंग स्प्रे लेके अपने फेस को अच्छे से सेट कर लूँगी। देन मैं ले रही हूँ शुगर का ये लिप क्रेयॉन, बहुत ही सुंदर वाला शेड है। इसे अच्छे से अप्लाई करने के बाद मैं एक लिपस्टिक से खुश नहीं होती हूँ तो मैंने बेला वोस्टे की लिक्विड लिपस्टिक ली थी, उससे अपने लिपस्टिक को अप्लाई कर लिया था। एंड मुझे बहुत ही सुंदर शेड लग रहा था अपना। उसके बाद मैंने ली थी ऑक्सीडाइज ज्वेलरी और ये ज्वेलरी मेरी कई दिनों मतलब काफ़ी टाइम हो गया इस ज्वेलरी को और ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं थी क्योंकि ये बहुत ही गंदी हो गई थी। उसके बाद मैंने इसे साफ़ किया था। वो वीडियो भी आनी है कि ऑक्सीडाइज ज्वेलरी कैसे क्लियर करनी है, कैसे साफ़ करनी है। और बस मैंने अपनी ज्वेलरी पहन ली थी और ये बहुत ही सूट कर रही थी मेरे सूट को, जो मैंने वियर किया था। उसके बाद बारी आती है नोज़ पिन की। तो आज मैं थोड़ा न्यू चाह रही थी क्योंकि मैंने ऑक्सीडाइज ज्वेलरी पहनी थी, तो मैं चाहती थी कि मैं इस तरीके की नोज़ पिन वियर करूँ और ये मुझे बहुत ही सुंदर लग रही थी अपने नोज़ पे। लेकिन एक कहते हैं ना कि एक से मन नहीं भरता, तो मैंने, मेरी एक सब्सक्राइबर हैं और वो ऑलवेज़ मेरी वीडियो पे कमेंट करती हैं। उन्होंने मुझे बोला था कि अगर मैं स्टोन जो है, ये जो बिंदी है वो बड़ी लगाऊँगी तो बहुत प्यारी लगेगी। तो ज्योति जी, ये आपके लिए ही मैंने अप्लाई की है और सच में बहुत सुंदर लग रही है। Thank you so much मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। तो मेरे पास दो नोज़ पिन और थी, लेकिन मुझे ये जो नोज़ पिन मैंने स्टोन वाली लगाई है मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। बट मैं चाहती थी कि मेरी ज्वेलरी को जो मैच करे उसको ही मैं वियर करूँ, तो वो एक नोज़ पिन थी। इसके बाद मैंने कंगन पहन लिए थे और मेरा ये लुक कंप्लीट हो गया था। मेरा हेयर स्टाइल लुक भी आने वाला है। बिंदी लगा ली थी क्योंकि अगर आप ट्रेडिशनल पहने हो तो बिंदी ज़रूर अप्लाई करो। तो मैंने अपनी नोज़ पिन को चेंज कर दिया था ऑक्सीडाइज नोज़ पिन से। तो ये है मेरा फाइनल लुक। लुक।